नमस्कार एंड वेलकम यू ऑल. मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। भारत को आज के डेट में सबसे अधिक खतरा China से है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि इंडियन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को जिस तरीके से भारत China रिलेशन के बारे में लोगों को समझाना चाहिए था, उस तरीके से हम बात नहीं करते हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स में एक लेटेस्ट आर्टिकल छपा है जहां पे बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से बताया गया है कि किस तरीके से China line of actual control के आसपास मैसिव कंस्ट्रक्शन कर रहा। नॉर्मली क्या है कि इंडियन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के बारे में ही बात करते हैं और पाकिस्तान को बढ़ चढ़कर कमजोर दिखाया जाता है। हम इस बात को भूल जाते हैं कि भारत के लिए एक जो कॉमन एनिमी है वो China और पाकिस्तान दोनों है, और बीते कुछ सालों में कश्मीर वैली के आसपास जो मिलिटेंसी बढ़ा है उसके पीछे भी China का बहुत बड़ा रोल है। अगर आप इस मैप को बहुत ही ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि China किस तरीके से सिस्टमैटिक वे में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कर रहा। और अगर आप खास करके भारत के LOC Region के आसपास अगर आप देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि कुछ दूरी के बाद China एक गांव को बनाया है। कहने का मतलब है कि नॉर्मली जब हम अपने शहर में देखते हैं तो अलग-अलग जगह पे चेक पोस्ट लगाया जाता है। इसका रीजन ये होता है कि अगर किसी भी तरीके से क्रिमिनल अगर इस रास्ते में जा रहा तो उसको अगले चेक पोस्ट पे पकड़ लिया जाएगा, या किसी भी तरीके से इस तरफ आ रहा तो इसको यहाँ पे पकड़ लिया जाएगा। तो रीजन यही होता है कि अगर आप कुछ दूरी के बाद किसी भी तरीके से अगर आप कंस्ट्रक्शन करते हैं या चेक पोस्ट बनाते हैं या इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करते हैं तो आपके जो फोर्सेस का मूवमेंट होता है वो ऑलमोस्ट कॉन्टिन्यूअस होता है और आपके पास पर्याप्त समय होता है जहां पे कि आप स्टे कर सकें। और जहां तक बात किया जाए प्रेसिडेंट शी के बारे में, तो 2013 से प्रेसिडेंट शी जब से China को संभाले हैं तब से China का जो पॉलिसी है वो काफी एग्रेसिव है और खास करके अपने नेबरहुड के साथ। और उसके बाद जो सेकेंड फेज ऑफ एग्रेशन आता है Xi Jinping के पॉलिसी में, वो आता है 2017 के बाद, जहां पे China ओपनली क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया यूएसए को या इनफैक्ट हर उस देश को जो किसी भी तरीके से China के इंटरेस्ट के सामने आ रहा। और उसके बाद हमारे पास ऐसे मल्टीपल एग्जाम्पल्स है जहां पे ऑलमोस्ट China हर साल अपने मैप को रिलीज करता है, जिस मैप में वो Arunachal Pradesh को अपना हिस्सा दिखाता है, उसके अलावा और भी बहुत सारे अलग-अलग देशों का जो एरियाज है उसको अपने हिस्से में दिखाता है। और ऑलमोस्ट हम बहुत हद तक कह सकते हैं कि जिन देशों के एरियाज को दिखाया जाता है उनका जो स्टैंड होता है या उनका जो प्रेस ब्रीफिंग होता है वो उतना एग्रेसिव तरीके से नहीं होता है जिस एग्रेसिव तरीके से China इन सब चीजों को अपने अंडर में दिखाता है। अगर आप इन सब कंस्ट्रक्शन को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कितना सॉलिड कंस्ट्रक्शन किया गया है और कितना वेल प्लान तरीके से किया गया है। कहने के लिए China ये ऑफिशियली डिक्लेयर नहीं कर रहा कि इसका जो पर्पस है वो किसी भी तरीके से उनका मिलिट्री एम्बिशन को फुलफिल करना है, लेकिन जो एक्सपर्ट्स है उनका मानना है कि ये डुअल पर्पस कंस्ट्रक्शन किया गया है China के द्वारा, जहां पे अलग-अलग लोकेशन से लोगों को लाया जाएगा और यहाँ पे उनको रहने के लिए बोला जाएगा। और इन केस अगर किसी भी तरीके से China को कोई मिलिट्री एक्शन लेना हो तो उस वक्त भी इन सब एरियाज में Chinese मिलिट्री स्टे कर सकते हैं। उनके जो आर्सेनल्स वगैरह हैं, एम्यूनेशंस वगैरह हैं, उसको यहाँ पे स्टोर किया जा सकता है। ये हमारे सामने कुछ सैटेलाइट इमेजेस है जहाँ पे China ओपनली अलग-अलग एरियाज को क्लेम करता है। अगर आप इतिहास के पन्ने को पलटेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि अलग-अलग टाइम पीरियड में अलग-अलग सिविलाइजेशंस के जो बॉर्डर थे वो कभी बनते रहे, कभी बिगड़ते रहे। और ये जो स्ट्रिक्ट बॉर्डर का जो फिनोमिना है या जो आइडिया है, ये बहुत ही रिसेंट फिनोमिना है। और उसके बाद अगर आप प्रेसिडेंट शी का जो माइंडसेट अगर आप उसको समझना चाहेंगे तो प्रेसिडेंट शी कहीं ना कहीं जो Chinese हिस्ट्री है उससे काफी ज्यादा ऑब्सेस्ड है। उनका जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है वो डायरेक्टली इन्फ्लुएंस्ड है China के सिल्क रूट के साथ में। तो कहने का मतलब है कि नॉर्मली अगर आप Indian पर्सपेक्टिव देखते हैं तो हम सिर्फ इतिहास को पढ़ते हैं और उसी इतिहास में खोए रहते हैं, लेकिन China क्या कर रहा कि आज के डेट में उस इतिहास को कोशिश कर रहा दोबारा से इंप्लीमेंट करने का। और अगर बात किया जाए तो नो डाउट जो China है उसके पास काफी पैसे हैं, लेकिन इसका ये कहीं से मतलब नहीं है कि हमारे पास पोटेंशियल नहीं है। 2024 के चुनाव में भारत ने अपने पूरे जीडीपी का वन थर्ड हम लोगों ने खर्च किया था सिर्फ चुनाव लड़ने में। तो जब हम चुनाव लड़ने में इतना बड़ा पैसा खर्च कर सकते हैं तो क्या हम इस तरीके का डेवलपमेंट नहीं कर सकते हैं? तो बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन जो इशू हमारे साथ है वो ये है कि हम करना ही नहीं चाहते हैं। अगर आप इसी आर्टिकल को पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि 50 से भी अधिक गांवों को बनाया गया है और उसके बाद 12 ऐसे लोकेशंस को भी आइडेंटिफाई किया गया है जो अलग-अलग देश क्लेम करते हैं कि उसका हिस्सा है। और ये सब जो कंस्ट्रक्शन हुआ है ये भारत के जो एरिया है वहां पे भी कंस्ट्रक्शन हुआ है। ये सुन के बहुत ही खराब लग सकता है, लेकिन रियलिटी यही है कि बहुत हद तक जो China है वो हमारे एरियाज में कंस्ट्रक्शन किया है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो जिन सब एरियाज में कंस्ट्रक्शन किया गया है वो किसी टाइम पे बंजर जमीन हुआ करता था और इसकी जो लमसम हाइट है वो दस हजार फीट है या उससे भी ऊपर है। तो जो कहने का मतलब है कि जिस एरियाज में कंस्ट्रक्शन किया गया है वहां पे सिर्फ गिनती के ही लोग रह सकते हैं जो वहीं के लोकल है। लेकिन बीते कुछ सालों में जिस तरीके से China डेवलपमेंट किया है और बहुत ही हाईटेक गांव को बनाया है ताकि और भी अलग-अलग लोकेशन से लोगों को वहां पे लाया जा सके और जिनको कंप्लीट तरीके से फैसिलिटीज भी दिया जा सके। तो अगर आप इन सब आर्टिकल्स को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो वर्ड्स यूज किए जा रहे हैं वो इतिहास के पन्ने से लिए हुए हैं। कहने का मतलब है कि जब आप अपने इतिहास को पढ़ते हैं और जब आपका इतिहास काफी अच्छा होता है तो आप इमोशनली काफी चार्ज हो जाते हैं, जो आपको मदद करता है ये कन्विंस करने में कि जो पहले हम थे हम एटलीस्ट उस तरीके से बनने को सोच सकते हैं। आप इस फोटो को देखिए और समझिए कि ये कंस्ट्रक्शन कितना शानदार है और ये जो कंस्ट्रक्शन किया गया है ये भारत China के LOC Region है उसके आसपास किया गया, एग्जैक्टली कुछ 16 माइल्स के आसपास का डिफरेंस दिखाया जा रहा। वहीं पे अगर आप भूटान के आसपास के बॉर्डर रीजन को देखेंगे तो वहां पे भी कुछ इस तरीके से कंस्ट्रक्शन किया गया है, जहां पे हर घर के सामने अगर आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे Chinese फ्लैग लगा हुआ है। ये कुछ वियतनाम के आसपास का रीजन है जहां पे मैसिव कंस्ट्रक्शन किया गया। अगर आप ध्यान से देख पा रहे होंगे पीछे तो इलेक्ट्रिसिटी का पोल है, और रोड वगैरह कितना शानदार है और सिस्टमैटिक तरीके से बनाया गया है। तो जब आपके देश का बॉर्डर के आसपास जब इतना शानदार कंस्ट्रक्शन होता है तो मूवमेंट करना काफी आसान होता है। यहाँ पे साथ में मैं एक बात और भी जोड़ना चाहूंगा, बीते कुछ सालों में भारत का भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट काफी अच्छा हुआ है, लेकिन इस चीज को हमें मानना पड़ेगा कि China हमसे कहीं आगे। जो कम्युनिकेशन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज आज के डेट में हो गया है वो हो गया है इंटरनेट और कॉन्टिन्यूअस इलेक्ट्रिसिटी का सप्लाई। तो आप इस आर्टिकल को पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि कितना तुरंत तुरंत China इन सब एरियाज में इंटरनेट और इलेक्ट्रिसिटी को वहां पे पहुंचाया है और जो वहां के लोकल विलेजर्स है उनको पैसे दिए जा रहे हैं, उनको इंसेंटिव्स दिए जा रहे हैं और उनका जो एक बेयर मिनिमम रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल किया जा रहा और उनको कहा जा रहा कि आप उस एरिया में रहें, क्योंकि वैसे लोग जो इन सब डेजर्ट्स में रह चुके हैं उन्हीं की क्षमता है कि वो उन सब एरियाज में रहें। हालांकि उन सब एरिया से और भी लोगों को लाके जो नए विलेजेस बनाए गए हैं वहां पे रखा जा रहा, लेकिन फिर भी अगर आप किसी को जबरदस्ती वहां पे ला के रखेंगे तो उन लोगों को रहने का मन नहीं करेगा। तो कहीं ना कहीं ये सारी बातों को China ध्यान दे रहा और इसीलिए जो लोगों को इन सब गांवों में लाके बसाया जा रहा उनको कह सकते हैं कि मंथली सैलरी या पेंशन दिया जा रहा और भी उनके सुख सुविधाओं का ध्यान रखा जा रहा। साथ में मैं एक बात और भी जोड़ दूं कि China Arunachal Pradesh को अपना हिस्सा मानता है और अगर आप Chinese मैप को देखेंगे तो कंप्लीट तरीके से इसको अपने मैप में दिखाता है। वहीं पे अगर आप देखेंगे तो ये सारे जो कंस्ट्रक्शन ये डिस्प्यूटेड लैंड में है, कहने का मतलब है कि इन सब एरियाज को भूटान अपने हिस्से में मानता है, लेकिन China का कॉन्फिडेंस इतना बढ़ा हुआ है कि China दूसरे के एरिया में भी कंस्ट्रक्शन कर रहा और जो देश है वो ऑलमोस्ट चुपचाप बैठा हुआ है। तो ये समझने और समझाने के लिए काफी है कि China किस तरीके से अपना एग्रेसिव पॉलिसी को इंप्लीमेंट कर रहा और ना कि China नए नए गांव को बसा रहा बल्कि उसको और भी एक्सपेंड भी कर रहा और साथ में इन सब रीजन में जो आसपास के लोग हैं उनको भी वहां पे ला के रखा जा रहा। एक जो अच्छी बात हो सकती है हमारे लिए वो ये है कि इन सब एरियाज में जो कंस्ट्रक्शन किए गए हैं ये सब एरिया काफी ठंड वाला एरिया है जहां पे ऑलमोस्ट पांच से लेके छह महीना तक घंघोर बर्फ पड़ता है। तो कहने का मतलब है कि जो एक्सेसिबिलिटी है वो ऑलमोस्ट पांच से छह महीने तक कंप्लीट बंद रहता है। लेकिन एक चीज को आप और ध्यान दीजिए, तो अगर ये सारी बातें अगर आपको और हमें पता है तो क्या ये सारी बातें China को नहीं पता है? तो डेफिनेटली China को भी पता होगा और इन सारी बातों को China भी कैलकुलेट किया होगा। ये सारा डेवलपमेंट एज एन Indian आपको और हमें मालूम होना चाहिए ताकि हमें ये एग्जैक्टली पता हो कि आज के डेट में सबसे बड़ा चैलेंज हमारे लिए कौन है और किस तरीके से उसको हम टैकल कर सकें और किस हिसाब से अपने सरकार से हम सवाल पूछ सकें। जहां तक बात किया जाए भारत का स्टैंड का ताइवान को लेके, तो हमारा स्टैंड बहुत ज्यादा क्लियर नहीं है और कहीं ना कहीं हम China का वन China पॉलिसी को मानते हैं। वन China पॉलिसी के तहत ताइवान कोई इंडिपेंडेंट देश नहीं है, ये China का ही हिस्सा है। तो जब भारत China का वन पॉलिसी को मानता है तो भारत ये नहीं कह सकता है कि ताइवान एक इंडिपेंडेंट देश है। और वहीं पे अगर बात किया जाए भारत और ताइवान के संबंध में तो हमारे बीच कोई भी फॉर्मल या ऑफिशियल डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं है। तो ये बताता है कि कहीं ना कहीं जो हमारा स्टैंड होना चाहिए अपने दुश्मन को लेके वो उतना एग्रेसिव या उतना मजबूत नहीं है और हमारा ध्यान को भटकाने के लिए दिन रात बस पाकिस्तान पाकिस्तान किया जाता है। ये सारे जो न्यूज़ है ये काफ़ी सेंसिटिव न्यूज़ है जिसके बारे में आपको और हमें पता होना चाहिए। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.